पाकिस्तान स्टॉक मार्केट अपडेट् क्या आप ही पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में इंवैज्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं तो नीचे दिये गए हुई व inve नमबर पे कॉन्टेक्ट करें क्यों कि हम आपको देंगे बरवक्त भेहतरीन माष़्वरे उसके साथ साथ अगर आपको हमारा consistency services group जोएन करना है या फिर account open करवाना है तो आप हमारे नीचे दिये गए हुए whatsapp नंबर पे contact कर सकते हैं असलाव अलेकुम everyone, this is Meghna here from Pakistan stock market updates and I'm here with Mr. Haji Iqbal डेडी और आज हम इनसे सवालाद करेंगे stock market के बारे में के आज sir, Assalamualaikum sir, कैसे हैं आप? आज fine, very fine. Sir आज जो है market वैसे expectation थी कि market पर प्रेशर होगा क्योंके boundary policy means 1.25 BPS or increase हो गई तो आज market positive होने के पीछे क्या reasons है? आज देखो एक तो reason ये था के market पहले तो डिप्रेश इसलिए हो गई के बारी कराची के अंदर इतना हुआ था जैसे flood आ गया था तो लोग कम पहुचे थे market के अंदर और market में जो सवा परसन बरादा ना वो एक negative ख़बर थी तो लोग जिसको भी आप पूछो ना तो वो एक ही बात करते थे के माल नहीं लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए इसके बाद एक good news आ गई कि आएम एफ एग्री हो चुका है और उन्होंने कहा है कि आप लोगों ने हमारे जो वो थे ना सारी चीजे वो कंडिशनल वो आप हर चीज आपने पूरी कर दी है तो यह न्यूज आई ना यह न्यूज के बाद मार्केट पिक अप करने लगी और अच्छी यहां से रेली चलने लगी और दूसरी बात मैं आपको बताओं देखो ना सवा परसन गटने के बाद भी आपकी मार्केट इतन लगा रहें ती बिल में उसमें इसमें यह आपको उससे भी यह चीज आपको डबल देगी आपको एक चोटी सी में मिसाल बता दू सुई नोर्दन वस ट्रेलिंग थर्टी वन रूपीज लास्ट वीक आज चालीस रूपे है तो आप उसको तो देखो यह तो तकरीवन हो ग तो दूसरी बात यह है कि ऐसी बहुत सी आइटम में मार्की देखो ना आप ओजी जिसी देखो कैसा पर्फॉमंस कर रही है मार्की अंदर बहुत अच्छे शेर लेने के लिए और जो इंट्रेस्टेर का जो लोगों को डर था ना एक फिर था वो फिर निकल लिया है निकलना चाहिए कि यह मार्कीट है यह कोई गेंबलिंग प्लेस नहीं है जो लोग बोलते है कि 80% यहां गेंबलर है कोई गेंबलर नहीं है अभी आपने कहा कि मार्केट जो है वह आपको बहुत अच्छा रिटन देती है इस प्रेजरी बिल्स लेकिन देखा जाए तो मार् अच्छी परफॉर्म कर रहे है यह लॉंग टाइम इसका रहेगा मगर आप शोट टाइम में भी थोड़ा थोड़ा प्रोफिट कीजिए को कोई आपको जो थोड़ा बहुत प्रोफिट मिलता है तो उसको आधा आप सेलओ कर दीजिए और दूसरी बात यह है कि यहां से भी मार्केट के चांसस बहुत बर है देखो एक फियरनस थी कि यहां इंट्रेस्टेट इतना बर जाएगा और मार्केट घट नहीं रही थी इसका मतलब यह है कि लोगों को माल लेना है अच्छे इन्वेस्टर आएंगे यहां पर और मुझे लग रहा है देखो आज से यह आएंगे तो वह भी पाकिसान के लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत है और अपनी मुझे लग रहा है फरदर यह अच्छी घबरे आपको सुनने में मिलेगी तो आगई है कि गवर्मेंट आगे 45 रुपीज और का जो रेट है वो डिक्रीज करें इंटरेक्शन मार्क इनका बहुत अच्छा है इन पेक आएंगा चोची चोटी आइटम हैं दूसरी आइटम हैं उनकी इसकी वज़ा से मार्कित में रेली भी चलेगी अच्छे दाम भी आपको मिलेंगे और और मुझे लग रहा है यहां से फर्दर दस पंदरा डोलर नीचे आएगा देखो ना कि कह सकता हूं कि नेक्स जो मौनेटरी पोले से आएगे ना उसमें आपका इंट्रेस्टेट भी नहीं बढ़ेगा और मुझे लग रहा है आठाना या वन पर्संट यह इंट्रेस्टेट घटाएंगे विज़से सर देखा जहें तो डॉलर का रेट आज भी इंक्रीज होग इसमें भी कमी नजर आएगी यह देखो ना यह एक ऐसा मेन्यू प्लेट होता है कि चंद लोग भी है और देखो डॉलर आ डॉलर में यह गवर्मन्ट को थोरा डिसीशन देना चाहिए देखो ना डॉलर में लोग बशारे बहुत मरते हैं अगर मैं आपको बताओं किसी को थोरे डॉलर लेने होते हैं तो यहां एक माफिया है एक माफिया ऐसी है एक्षेंज वाले जो क्या करते हैं कि फरस करो तो आप जाओगी ना कि मुझे लेने हजार डॉलर यह यह देखो ऑपरचिनिटी सब पो देनी चाहिए यह सिरफ पचास जार लाग डॉलर को नहीं होगी ना तो 208 रुपे दाम है ना तो यह आपको मिलेंगे 211 रुपे में और फरस करो यह आपका 3 रुपे तो यहां खा जाएंगे और आप वोलोगी ना कि मुझे बेच रहे तो 208 रुपे दाम है ना तो यह आपके लेंगे 204 रुपे में तो यह तो बहुत बड़ा माफ त्वीजिस्तान के अंदर हाँ ये काम कर रहा है तो यहां तो गवर्मन को इश्ट्रिक और इतना सट करीके से ये करना चाहिए और स्टेट बेंक को भी थोरा बहुत करना चाहिए और मैं दूसरी बात यह बताओं कि देखो करना चाहिए और मित्रा इसमाइल को कि यह थुरा बहुत इस्टोक के अंधर आए आप देखें यह बहुत ही लोग बड़े हुए हैं और यह बहुत अची रेली चलने वाली और चलेगी अगर आप सपोर्ट करों को कि कि मार्केट के अंदर जो शेयर्स मिल रहे हैं और अची कंपनिया मिल रही है वैसे से जैसे डॉलर का रेट और भी इंक्रीज होने वाला है या वदर कम होगा तो फार्मसीटिकल सेक्टर पे तो इसका बहुत ज्यादर इंपेक्ट होता है तो आगे चलके आप इस सेक्टर को कैसे देखते हैं यह फिलाल तो मुझे लग रहा है कि इसे ही रहेगा आगे जाकर भी बढ़ सकता है मगर इसमें इतनी ना गुंजाइस मुझे लग नहीं रही है दूसरे दूसरे सेक्टर बाइस जैसे ओल इंडेंगेस है यह अपना यह कुंसी है यह फर्टिलाइजर सेक्टर है बेंकिंग सेक्टर है इसमें आपको अच्छी इसमें मिलेगी और से इसके इलावा जैसे आपने अभी का के ओलन के सेक्टर जो है वो एक्स्पेक्टेशन है कि आगे चलके उसके रेट अच्छी ही होंगे और अच्छा परफॉर्म करेंगा तो आप कौन से शियर सजेस्ट करेंगे इंवेस्टर्स को मेरे असाब से दोज अज़र्म करेंगे और शुच्छ ब्रम करेंगे डियरें यह जो कुछ भी नहीं किया है एक बादी बहुती बिलोग रेट रहे है गया इसका तो दाम आपको तक्रीम बस तीन फिकर से उपर ही होना चाहिए पी एसके अदूर्ग बहुत अच्य है यह औज़री अच्छ अच सेर्स क्योंकि यह आपको अगर आपके पास रह भी जाते हैं ना तो यू गेट एफ प्री त्री मन्स यू गेट डिवीडन तो यह शेर्स में तो बिलकुल लोगों को फिकर ही नहीं करनी चाहिए और हम तो लोगों को यही बोलते हैं देखो ना इतना ज्यादा नेगेटिव म देखो ना मार्केट के अंदर हम बोल बोल कर थग गए हैं कि तकरीबन डेट सो कंपनिया हैं जो तकरीबन एक सो बीस पंदर अप कंपनिया हैं जो डिफोल्ट काउंटर पर हैं जो सेस्मेंस हने उनका यह लोग करी नहीं रहे इनको करना चाहिए लोगों के रुपे डूप यह सर और इसमें बहुत सा लोग जो है वह अभी तब फसे हुए भी हैं तो आगे चलके यह जो है इंवेस्टर के नेगेटिव इपेक्ट आता है तो आप मतब क्या क्या मतब आप सजिस्ट करना चाहेंगे इन्वेस्टर को यह कहूंगा कि दुको ना तुमारे पास यह जो जो पुंजी चोटी चोटी पुंजी थी वो खतम हो गई है और ना इनका कोई जवाब देता है इतनी बड़ी PSX इतनी बड़ी जो SECP जो रूल्स को फोलो करती है वो आप थोरा वो गलत काम करते हो तो वो पकड़ लेते मगर इसमें भी तो पकड़ो आप इसमें क्यों नही क्यों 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 नहीं पकड़ते हो अभी देखना रिजंट ली लास्ट वीक आई गोट लेटर के सेस्पेंशन्स ऑफ सामीं टेक्स्ट है क्योंकि उन्होंने फीस नहीं बड़ी है तो यह क्या SECP सो रही है इस्टोप मैनेजमेंट क्या वो कर रही है देखो ना यह अभी लोगों ने लिए 8-8 रुपे में 7-7 रुपे में तो यह देखो ना हम तो बोल बोल कर थक गए मैं तो अभी दूसरे लोगों को एड़्वाइज कर रहा हूं यह चोटे-चोटे जितने भी हैं ना यह जो चंद मीडियम लोग है जिनके पास यह शेर चुक है उनको मैं यह जयरी में तो इस आप आकर इन से फाइड कीजिए और इनको बोलो कि यह हमारे का अगाश के टूकर यह दूंवे हो गये जिदूनिया में कहां भी नहीं होता है आप इतनी इतनी हैंसंव सेलरिया लेते हो आपका का म क्या है आपका काम यह है कि प्र लेए करो वेसे आजिसे अभी आपकी एंग्रो कॉर्परेश। की बारे में क्या आएए और इस आएागे लिए जहां एक नीच अगैंगे इन इतना जादा U ये शेर बहुत अच्छा है एंगडों में तो बिल्कुल गभराने की बात नहीं है तो थोड़ा बोट फ़रक परेगा निंग पर हां मागड़ी बंसी तो मतलब ये गेन करेगा ना तो ये अच्छा शेर है चलने के लिए थैंक ये सेर थैंक ये सो मुच पर अवैलेबल ताइ ये तो